ओम नमः शिवाय। आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में। आने वाले अगले तीन दिन 10, 11, 12 अगस्त, सोमवार, मंगलवार व बुधवार आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। मित्रों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष का समय है। इस समय में ग्रहों की स्थिति ऐसी बनी हुई है कि सूर्य बुध कर्क राशि में, शनि मकर राशि में, शुक्र राहु मिथुन राशि में, बृहस्पति केतु धनु राशि में और मंगल मीन राशि में रहने वाले हैं। 10 तारीख सोमवार को सप्तमी तिथि रहेगी। अश्विनी नक्षत्र होगा और चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे। इस दिन केतु का नक्षत्र रहने वाला है। इस दिन का शुभ समय दिन में 12 बजे से बारह बजकर बावन मिनट, दोपहर दो बजकर पाँच मिनट से तीन बजकर पैंतालीस मिनट रहेगा और अशुभ समय सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट से नौ बजकर सात मिनट तक रहेगा। सोमवार के दिन आपके स्वभाव में अग्रेशन बढ़ने वाला है, यानी कि क्रोध बढ़ने वाला है। सोमवार के दिन आप जोश और उत्साह से भरपूर रहेंगे, लेकिन आपके बोल इस दिन बिगड़ सकते हैं। इस दिन आपकी सेहत अच्छी रहेगी। प्रेम संबंधों में प्यार और विश्वास बढ़ेगा, लेकिन वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव आ सकते हैं, इसलिए बोलचाल में सावधानी रखें और अपने लाइफ पार्टनर की भावनाओं की कदर करें। इस दिन शिक्षा में आपकी कंसंट्रेशन बेहतर रहेगी। एग्जाम इंटरव्यू तक आप क्लियर कर सकते हैं। नौकरी के हालात अच्छे रहेंगे। करियर में बेनिफिट प्राप्त होगा और पुराने अधूरे काम बनेंगे। इस दिन नए लोगों से मिलने जुलने की प्लानिंग भी कामयाब रहेगी। आपका प्रदर्शन बहुत बेहतर रहेगा। कार्यस्थल पर कार्य की अधिकता रहेगी, लेकिन आपके लिए माहौल अनुकूल होगा। संतान पक्ष से इस दिन सुख प्राप्त होगा। व्यापार कारोबार में इस दिन धन लाभ होगा, लेकिन काम को बढ़ाने के लिए नए निवेश के लिए कुछ अहम खर्चे होंगे। इस दिन शेयर सट्टे लॉटरी में बड़े रिस्क नहीं लेने चाहिए। इस दिन आपके लिए शुभ रंग लाल, शुभ अंक आठ रहेगा। उपाय के तौर पर हनुमान चालीसा का पाठ करें। दोस्तों, बात करें 11 तारीख मंगलवार की। इस दिन अष्टमी तिथि रहेगी। भरणी नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे। शुक्र का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। इस दिन का शुभ समय दिन में 12 बजे से लेकर दोपहर के दो बजकर पांच मिनट तक रहेगा और अशुभ समय राहु काल का समय दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट से शाम के पांच बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा।
मंगलवार के दिन शुक्र का नक्षत्र है। मंगलवार के दिन आपका स्वभाव बहुत ज्यादा मिलनसार रहेगा। आप प्रैक्टिकल रहेंगे। इस दिन आपको सरकारी कामों में सफलता प्राप्त होगी। नए लोगों से नए संबंध बनाने में आप कामयाब रहेंगे। नई मित्रता, नई जान पहचान बहुत काम आने वाली है। इस दिन लोग आपसे प्रभावित रहेंगे। आपकी पर्सनैलिटी में भी निखार आएगा। आप जोश और उत्साह से भरपूर रहेंगे और आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। आपकी सेहत इस दिन बहुत अच्छी रहेगी। सेहत में बड़े सुधार इस दिन देखे जाएंगे। प्रेम संबंधों के लिए समय बेहतरीन है। वैवाहिक जीवन में खास खुशियां इस दिन दिखाई देंगी और पुराने मतभेद दूर होंगे। इस दिन शिक्षा में आपको लाभ की प्राप्ति होगी। बस लापरवाही करने से बचें। इस दिन संतान पक्ष की तरक्की होना तय है। बच्चों से जुड़ी समस्याएं इस दिन दूर हो जाएंगी। नौकरी के हालात बहुत अच्छे रहेंगे। जॉब में प्रमोशन तक मिल सकती है। नई नौकरी का प्रयास करने वालों को शुभ समाचार प्राप्त होंगे। व्यापार कारोबार में बड़े धन लाभ होने की संभावनाएं बनेंगी। इस दिन बड़े मुनाफे होंगे। शेयर सट्टे लॉटरी में प्रॉफिट इस दिन हो सकता है। अचानक गुप्त धन की प्राप्ति इस दिन हो सकती है। इस दिन आपके लिए शुभ रंग क्रीम, शुभ अंक छह रहेगा। उपाय के तौर पर मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। बात करें 12 तारीख बुधवार की, इस दिन नवमी तिथि रहेगी। कृतिका नक्षत्र होगा और चंद्रमा वृषभ राशि से गोचर करेंगे। सूर्य का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। इस दिन का शुभ समय सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। इस दिन का अशुभ समय राहुकाल का समय दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से दो बजकर पांच मिनट तक रहेगा। बुधवार का दिन भी मेष राशि वालों के लिए बहुत ज्यादा शुभ और भाग्यशाली है। हर काम में ही आपको सफलता इस दिन मिलने वाली है। इस दिन आपके लिए शुभ रंग नारंगी, शुभ अंक एक होगा। उपाय के तौर पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप इस दिन करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।